Hey guys, welcome back to my YouTube channel. आज है संडे, बज रहे हैं साढ़े आठ। लेट उठा, रेस्टिंग डे है आज। आज थोड़ा सा वॉकिंग के लिए आया हूँ बाहर। यहाँ पर ये वही गार्डन है जहाँ पर मैं वॉक वॉक करता था। गार्डन अभी बंद है, काफ़ी टाइम हो गया है, बट अभी रोड पे काफ़ी लोग दिखने लगे हैं क्योंकि एट्थ जून से जो lockdown को रिलैक्सेशंस मिली थी काफ़ी ज़्यादा, उसके बाद यहाँ पर जॉगिंग वॉगिंग करना अलाउड है, साइकिलिंग वाइकलिंग करना। थोड़ा सा आप भी निकलो घर से बाहर क्योंकि ज़्यादा टाइम घर पे रहना भी मेंटल स्ट्रेस हो जाएगा थोड़ा सा, लेकिन सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो करके। अगर आपके आसपास कोई भी नहीं है तो आप मास्क नहीं पहनो तो भी चलेगा, लेकिन इतना आपको टेक केयर करना है कि आप कहीं भी हाथ वाथ ना लगाओ और अपने मुंह पे हाथ ना लगाओ। तो थोड़ा प्रिकॉशंस लेना ज़रूरी है, लेकिन डरना नहीं है इससे, क्योंकि this is not a thing जिससे वो आप मर ही जाओगे तुरंत। इससे आपको खाली प्रिकॉशन लेना है, ओवर नहीं करना है। बाकी जितना मैंने देखा है कुछ लोग बहुत ओवर कर रहे हैं, ये हो गया वो हो गया, कुछ भी हो गया तो corona हो गया। It's not like that, it is very simple disease. लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पर ये कि ये हाईली कंटेजियस है, आपको पता भी नहीं चलता कि आपको हो गई है। और अभी तक की रिसर्च से ये पता चला कि सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट ऐसे केसेस है जो असिम्टोमेटिक है, जिसको कोई सिम्टम ही नहीं हुए, उसके इम्यून सिस्टम ने उसे ऑटोमेटिक क्योर कर लिया। तो ऐसे काफ़ी है। बस इतना है कि अगर आपको सर्दी खांसी या जुकाम कुछ भी है तो आप घर पे रहो, सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो करो, कम लोगों से मिलो, जितना पॉसिबल हो उतना दूर रहो और आप अपने आप ठीक हो जाओगे। There is a video by Sandeep Maheshwari, मैं उसका लिंक चैनल के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाके देखो कि corona से डरना नहीं है, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसका मॉर्टेलिटी रेट बहुत कम है, बस प्रिकॉशंस लेने हैं। ये जो गार्डन है ना, इसका आप जब दो चक्कर लगाते हैं ना हम, तब जाके एक किलोमीटर होता है। अपने प्रीवियस वीडियो में मैंने गूगल फिट ऐप के बारे में बताया, जो यूज़ करके मैं इसको ट्रैक करता था रनिंग करने के टाइम इसको चालू करने का, और फिर जब ख़त्म करोगे उसको स्टॉप करोगे ना तो वो मस्त ट्रैक करता है कि आप इस एरिया में आप जॉग किए, ये दो राउंड हुआ तो इतना किलोमीटर हुआ। तो you can use it, free app है, मस्त है, वापरो। रिलैक्सेशंस मिली है इसके वजह से अभी आज कोई तो एक साइड की शॉप्स ओपन होगी, जो मैंने पिछले व्लॉग में बोला था। मैंने बोला फ्रेश एयर लेना है, बाहर जाना है, इसका मतलब ये नहीं कि सारे ग्रुप बना के इकट्ठे चले जाओ। देखो कि अपने एरिया में कभी ज़्यादा लोग नहीं दिख रहे हैं तुमको, वो टाइम पे जाओ, आप थोड़ा सा राउंड मारो, फ्रेश एयर लो, आपको अच्छा फील होगा। क्योंकि घर में रहकर काफ़ी लोगों को इरिटेशन भी हो गया है, इसके लिए जाना थोड़ा ज़रूरी है बाहर, लेकिन सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो करो। हमें corona से ज़्यादा आज की हमारी इकोनॉमी से डरने की ज़रूरत है, क्योंकि corona तो एक ही बार मारेगा, इकोनॉमी हमें बहुत टाइम तक लंबा मारने वाली, क्योंकि मार्केट की सिचुएशन बहुत ख़राब है। तो यूज़ your time productively. वैसे आज मैंने कुछ बनाने का सोचा है, तो चलो बनाते हैं।
Guys, chocolate तो हम सबको पसंद है, चाहे हम बड़े हो चाहे छोटे हो, हम सबको क्रेविंग होती है कभी ना कभी chocolate खाने की। और उसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स भी है, जैसे हमारा मूड इंप्रूव करता है, हमारा ब्लड शुगर मेंटेन करता है, हमारे हार्ट के लिए अच्छा होता है। बट जो chocolate ओरिजिनल cocoa से बनी है वो अच्छी रहती है, रेदर देन हम जो मार्केट से आज लेके खाते हैं दस बीस रुपए की, उसमें ज़्यादा रहता है केमिकल्स, शुगर, मेजरली उसमें रहता है शुगर, जो कि हमारे हेल्थ के लिए अच्छा नहीं। तो मैं अभी घर पे chocolate बनाऊंगा, सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट लगेंगे, दो से पाँच मिनट का काम है और आपकी एकदम टेस्टी healthy chocolate बन के रेडी हो जाएगी, वो भी without any sugar, real chocolate वाली फीलिंग आएगी। सिर्फ तीन ही इंग्रेडिएंट लगेंगे उसके लिए। देखो वो इंग्रेडिएंट क्या है। ये chocolate बनाने के लिए हमें सिर्फ तीन चीज़ें चाहिए, cocoa powder जो कि Natural Unsweetened है, honey और coconut oil. जो coconut oil है उसका डबल अमाउंट रहेगा cocoa powder. So let's start. Pan को फ्लेम ऑन करके थोड़ा सा हीट करके उसमें coconut oil डालेंगे। coconut oil को एकदम गर्म नहीं करना है, हम इसमें honey डालेंगे। इसको फटाक से विस्क करेंगे। अगर आपके पास Whisker नहीं है तो आप फोक का यूज़ कर सकते हैं, मेरे पास भी Whisker नहीं है। जस्ट कि ये अच्छे से मिक्स हो जाए, जस्ट इसको स्टर देना है ताकि ये मिक्स हो जाए। और फ्लेम एकदम लो ही रखनी है पूरे प्रोसेस में, नहीं तो cocoa powder जल जाएगा। अब उसमें cocoa powder डाल देंगे हम और फिर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक एकदम मस्त कंसिस्टेंसी ग्लॉसी मिक्सचर ना बन जाए, लेकिन फ्लेम को एकदम लो ही रखना है। तो गाइज हुआ एक्चुअली ये, मैंने जब cocoa powder डाला उसको विस्क किया तो शायद मेरी मिस्टेक थी कि ऑयल थोड़ा ज़्यादा गर्म हो गया एंड वो cocoa powder बर्न हो गया। तो आप लोग को ये ध्यान रखना है कि फ्लेम एकदम कम होना चाहिए और अगर ऑयल एकदम ज़्यादा गर्म हो गया तो उसको थोड़ा बंद करके थोड़ा सेटल होने के लिए, कूल होने के लिए रख दो, बाद में cocoa powder डालो। फिर मैंने मॉम को बुलाया, मॉम ने थोड़ा हेल्प किया एंड then फिर थोड़ा सा हम लोग ने बना के ट्राई किया और वो बेटर बना है। देखो कैसा बना है। इन तीनों डब्बों में वो है जिसका cocoa powder हल्का सा जल गया था और ये कुछ ऐसा है जिसका टेक्सचर आप देख सकते हैं, ऐसा बनेगा chocolate. तो मम्मी हेल्प कर सकती है ये सब में। फर्स्ट ट्राई था इसके लिए जल गया, बट ध्यान रखना ये सारी टिप्स का। So guys, after freezing it for I think so two and half hour के बाद कुछ ऐसे जम चुकी है ये चॉकलेट्स। फर्स्ट ट्राई था एक्चुअली। इसको छोटे मोल्ड में डालना है या फिर जो chocolate वाला मोल्ड आता है उसमें डालोगे तो फटाक से निकल जाएगी और छोटी छोटी अच्छी बनेगी। बट ये फर्स्ट ट्राई था, सिर्फ ट्रायल के लिए बनाया, जिसमें से एक ही इसमें से अच्छी बनी है। तो अब इसको निकाल के बताता हूँ। कुछ इस तरह से जम गई। इसमें थोड़ा ऑयल ज़्यादा हो गया था तो ऑयल भी ऊपर जम गया है, पर ये वाली जैसे ब्राउनी जैसी हो गई है, ये वाली एक परफेक्ट है, तो हम यही वाली निकालेंगे। इसको थोड़ा सा अगर आप ऐसे ऐसे दबाओगे ना, अगर छोटा वाला मोल्ड होता या फिर वो आइस का ट्रे होता तो भी फटाक से निकल जाता और छोटी छोटी अच्छी बनी। कुछ इस तरह की chocolate बनी है। सो उस chocolate को थोड़ा मैंने काटा, कुछ इस तरह की है, अच्छे से मेल्ट भी हो रही है एकदम।
Soft है, हल्का सा कट कड़वा, हल्का सा मीठा टेस्ट है, एक number, natural, without any sugar, health benefits के साथ, और ज़्यादा महंगा भी नहीं, अच्छा है। Do give it a try. अभी थोड़ी देर पहले news milli that Sushant Singh Rajput is no more, उन्होंने सुसाइड कर लिया है। ये न्यूज़ काफ़ी शॉकिंग थी, ऐसा किसी ने सोचा नहीं था। One of the finest actor इतने सक्सेसफुल हो गए थे अभी, उनकी हंसी इतनी अच्छी, बट कैसे कोई इतना एक्टर, हम ऐसा नहीं सोच सकते कि ऐसा एक एक्टर जिसकी लाइफस्टाइल इतनी अच्छी है वो ऐसे डिप्रेशन से गुजर रहा होगा और उसके माइंड में क्या चल रहा होगा। मैं उसी के बारे में सोच रहा था कंटिन्यूसली। फिर मैं टेरिस पर आ गया थोड़ा टहलने, थोड़ा माइंड फ्रेश करने। पर मैं ये कहना चाहता हूँ, किसी के लाइफ में कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम्स हो, suicide is not the right solution. हाँ, ये बात भी एग्रीएबल है, वो किस दौर से गुजर रहे थे, उनके मन में क्या था, ये हम कोई नहीं समझ सकते या कोई नहीं जानते। ये तो उनके साथ ही चला गया कि उनके मन में क्या था। But this is not a solution, क्योंकि अगर आपके मन में कुछ है, talk to someone who are near और डियर टू वन, जो आपकी बात समझे, जो आपको कुछ समझा सके। आपका कोई, हर किसी के लाइफ में कोई ना कोई दोस्त होता है। मेरे भी लाइफ में मेरे भी प्रॉब्लम्स है, मैं भी शेयर करता हूँ। हर किसी के लाइफ में, किसी के मॉम डैड, किसी का कोई फ्रेंड हो सकता है, किसी का कज़िन हो सकता है, कोई भी हो सकता है। Do share, अपने मन में मत रखो, क्योंकि फिजिकली एक इंसान हंसता हुआ दिखता है, लेकिन अंदर से वो कितना दुखी है कोई नहीं जानता। इसमें ये कहना चाहता हूँ कि लाइफ is very short, वो उतनी लंबी नहीं है जितनी हम सोचते हैं। इसलिए लाइफ में जितना टाइम मिले एंजॉय करना चाहिए। जो मिले हमें उससे जो शेयर करना है या किसी को कुछ समझाने का मौका मिले, किसी के लिए कुछ करने का मौका मिले, तुरंत करना चाहिए। Don't be like कि ये मेरा काम नहीं है, मैं नहीं करूँगा। If possible करो। मैंने भगवत गीता रीड करना शुरू किया इस lockdown में। I am not a religious person, ये मैं पहले भी बोल चुका हूँ अपने प्रीवियस व्लॉग में और अभी भी बोलता हूँ। लेकिन वो बुक कोई रिलीजियस बुक नहीं है, कोई होली बुक नहीं है। वो बुक एक मैनकाइंड के लिए, हमें जीने का तरीका सिखाने के लिए। उस बुक में भी यह है कि suicide is not the solution. हमारे लाइफ में प्रॉब्लम्स है तो हमारे ही लाइफ में प्रॉब्लम्स नहीं है, सबके लाइफ में प्रॉब्लम्स है और हमसे बड़ी दूसरों के लाइफ में प्रॉब्लम्स है। हमें बस उससे लड़ना है, उससे हारना नहीं है। जिसके साथ जो होता है वो तो वही जानता है। मैं यहाँ से जज नहीं कर सकता कि shushant singh rajput के मन में क्या था, उनको क्या क्या प्रॉब्लम्स थी, वो कैसे डिप्रेशन से गुजर रहे थे। मैं बस इतना ही कहूँगा कि जो होना था वो हो गया, वो तो अभी रिवर्ट नहीं हो सकता। So may his soul rest in peace. उनके लिए खाली प्रे कर सकते हैं। गाइज, अभी मैंने जो भी बोला, जो मेरे मन में आया, जो मेरी फीलिंग्स थी, मैंने वो बस एक्सप्रेस की है। अगर कुछ गलत होगा उसमें तो उसके लिए सॉरी। एंड uh, अगर थोड़ा भी रिलेटेबल है, आपको लगा कि सेंसिबल है, तो do comment your thoughts below.
तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। व्यू काफ़ी अच्छा है। अगर आपको ये शॉर्ट एंड sweet vlog अच्छा लगा हो, कुछ इन्फॉर्मेटिव लगा हो, तो do like, share and subscribe my YouTube channel. Till then stay safe, stay home.
अरे बात करना चाहिए, मन हल्का हो जाता है।
सर हम सोच रहे थे कि हम कर क्या रहे, रोज हमारी लाइफ में क्या चल रहा है सर हम ही जानते हैं। कभी कभी तो मन करता है कि सब कुछ छोड़ छाड़ के वापस चले जाए। रोज रात को जब क्वार्टर लौटते हैं ना सर, तो ऐसा लगता है आउट होकर पवेलियन लौट रहे हैं। But I am start feeling depressed sir.